आप सभी को नमस्कार और गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं Hcn News और मैं हूं आपके साथ निशा कश्यप। आज पूरा देश मकर संक्रांति का पर्व पूरे हर्षोल्लास से मना रहा है। हमारी ओर से भी आप सभी को मकर संक्रांति की ढेरों शुभकामनाएं। आज हम बात करेंगे कि आखिर आज के दिन का ही चयन मकर संक्रांति के लिए क्यों किया गया। दरअसल मकर संक्रांति सूर्य आराधना का पर्व है, जिसे भारत के अलग अलग प्रांतों में अलग अलग नामों से जाना जाता है। भिन्न भिन्न प्रांतों में इस त्योहार का मनाए जाने का ढंग भी बिल्कुल अलग है, लेकिन इन सभी के पीछे मूल लक्ष्य सूर्य की आराधना करना है। संक्रांति के आसपास लोहड़ी, pongal, bihu पर्व भी मनाया जाता है, परंतु ये सभी संक्रांति के ही स्थानीय रूप हैं। मकर संक्रांति को पतंग उत्सव, तिल संक्रांति आदि नामों से भी जाना जाता है। इस दिन पवित्र नदी में स्नान करने का, तिल गुड़ खाने का तथा सूर्य को अर्घ देने का महत्व है। यह दिन दान और आराधना के लिए भी महत्वपूर्ण है। मकर संक्रांति से सभी तरह के रोग और शोक मिटने लगते हैं। आपको बता दें कि हिंदू धर्म शास्त्र के अनुसार मकर संक्रांति से देवताओं का दिन आरंभ होता है, जो आषाढ़ मास तक रहता है। कर्क संक्रांति से देवताओं की रात प्रारंभ होती है, अर्थात देवताओं के एक दिन और रात को मिलाकर मनुष्य का एक वर्ष होता है। मनुष्यों का एक माह, पितरों का एक दिन होता है। उनका दिन शुक्ल पक्ष और रात कृष्ण पक्ष होती है। ग्रंथों के अनुसार भगवान श्री कृष्ण ने भी Uttarayan का महत्व बताते हुए गीता में कहा था कि Uttarayan के छह मास के शुभ काल में जब सूर्य देव Uttarayan होते हैं और पृथ्वी प्रकाशमय रहती है, तो इस प्रकाश में शरीर का परित्याग करने से व्यक्ति का पुनर्जन्म नहीं होता। ऐसे लोग ब्रह्मा को प्राप्त होते हैं, मतलब सीधे स्वर्ग को जाते हैं। इसके विपरीत सूर्य के दक्षिणायन होने पर पृथ्वी अंधकारमय होती है और इस अंधकार में शरीर का त्याग करने पर पुनर्जन्म लेना पड़ता है। यही कारण था कि भीष्म पितामह ने भी शरीर तब तक नहीं त्यागा था जब तक कि सूर्य Uttarayan नहीं हो गया। हिंदू धर्म में माना जाता है कि इस दिन से वसंत ऋतु की शुरुआत होती है और यह पर्व संपूर्ण अखंड भारत में फसलों के आगमन की खुशी के रूप में मनाया जाता है। खरीफ की फसलें कट चुकी होती हैं और खेतों में रबी की फसलें लहरा रही होती हैं।
पौराणिक परिदृश्य से भी मकर संक्रांति का दिन अति महत्वपूर्ण और शुभ माना जाता है। महाभारत काल में भीष्म पितामह ने अपनी देह त्यागने के लिए मकर संक्रांति का ही चयन किया था। पौराणिक मान्यता के अनुसार मकर संक्रांति के दिन ही मां गंगा धरती पर अवतरित हुई थी और भागीरथ राजा के साथ पीछे पीछे कपिल मुनि के आश्रम से होती हुई गंगा सागर तक पहुंची थी। तभी से यह मान्यता है कि मकर संक्रांति के दिन धरती पर पहुंची मां गंगा के पवित्र जल से स्नान करने से रोग नष्ट होते हैं और मोक्ष की प्राप्ति होती है और सभी पापों का नाश भी होता है। कहा जाता है कि मकर संक्रांति का एक और पौराणिक महत्व यह भी है कि इस दिन सूर्य देव अपने पुत्र शनि से मिलने जाते हैं। मकर संक्रांति का पर्व पिता और पुत्र के अनोखे मिलन को दर्शाता है। इस दिन भगवान विष्णु ने असुरों का अंत करके युद्ध समाप्ति की घोषणा कर दी थी। ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य से बात करें तो यह बता दें कि मकर संक्रांति का उद्गम बहुत प्राचीन नहीं है। एक हजार ईसा पूर्व लिखे गए उपनिषद और ब्राह्मण ग्रंथों में Uttarayan के छह मासों का उल्लेख मिलता है। इसमें अयन शब्द आया है जिसका अर्थ है मार्ग या स्थल। यह बात शायद आपको भी जानकर आश्चर्य होगा कि भारत के अलावा और भी ऐसे कई देश हैं जहां विभिन्न नामों से मकर संक्रांति का पर्व खूब हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। इस देश की सूची में शुमार हैं वो सारे देश हैं बांग्लादेश, नेपाल, थाईलैंड, म्यांमार, श्रीलंका, कंबोडिया और लाओस। मकर संक्रांति के दिन स्नान और दान जैसे पुण्य कार्यों का विशेष महत्व बताया गया है। कहा जाता है कि इस दिन कुछ विशेष चीजों का दान किया जाता है जो कि अति फलदायी भी साबित होता है। इस दिन शनि देव के लिए प्रकाश का दान करना भी बहुत शुभ माना जाता है, इसीलिए लोग शनि देव के सम्मुख दीप प्रज्वलित करते हैं। इस दिन विशेष तौर पर तिल, खिचड़ी, घी, कंबल, गुड़ और वस्त्रों का दान अत्यंत फलदायी माना जाता है। आप सभी को भी मकर संक्रांति की ढेरों शुभकामनाएं। इस पर्व को अपने परिवार के साथ हर्षोल्लास के साथ मनाएं। मगर जाते जाते ये जरूर बताते जाएं कि मकर संक्रांति को आपके क्षेत्र में क्या कहा जाता है और किस तरह से आप इस पर्व को मनाते हैं। यह बात हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।